Hello everyone, welcome to our channel Lata Shikshan Sansthan. हमारे चैनल लता शिक्षण संस्थान में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे और मैं भी अच्छी हूँ। आज मैं आप सबके लिए फिर से एक नई वैकेंसी का विज्ञापन जारी हुआ है, जो कि उसका नोटिफिकेशन लेकर आई हूँ। और ये विज्ञापन जो है झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की ओर से जारी किया गया है। तो झारखंड कर्मचारी चयन आयोग की ओर से जेएसएससी ने क्या नया विज्ञापन जारी किया है, किस वैकेंसी का विज्ञापन जारी किया है, पूरी डिटेल हम लोग इस वीडियो में देखेंगे। तो पूरी डिटेल, डिटेल जानकारी लेने के लिए आपको वीडियो के अंत तक बने रहना है। कंप्लीट वीडियो को ज़रूर देखिएगा, तभी आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो चलिए अब हम लोग देखते हैं जेएसएससी ने किस नई वैकेंसी का विज्ञापन जारी किया है। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं विज्ञापन संख्या जो है जीरो टू दो हज़ार तेईस, स्नातक उत्तर प्रशिक्षित शिक्षक प्रतियोगिता परीक्षा, यानी कि झारखंड में पीजीटी की वैकेंसी आ चुकी है। ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। ये वैकेंसी पहले भी आ चुकी थी, लेकिन नियोजन नीति की वजह से इसको रद्द किया गया। अब फिर नए नियोजन नीति के तहत जो है विज्ञापन को जारी किया गया है। तो जो भी पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं वो तैयार हो जाए अच्छी तरह से, क्योंकि वैकेंसी आ चुकी है। अब हम लोग पूरी डिटेल देखेंगे, आ, कितने सीट है, कौन से कौन कौन से सब्जेक्ट के हैं, आ, कब से फॉर्म भरना स्टार्ट होगा, कब तक लास्ट डेट है, क्या एज कटअप रखा गया है, क्या सिलेबस रखा गया है, क्या एग्जाम पैटर्न है, क्या फॉर्म कैसे भराएगा, पूरी डिटेल हम लोग इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो पूरी वीडियो को आप ज़रूर से देखिएगा, तभी आपको सारी डिटेल मिल पाएगी। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि ये फॉर्म जो है ऑनलाइन भरा जाएगा और जैसे जितने भी अब फॉर्म अप्लाई करवाती है, जितने भी वैकेंसी निकालती है, सभी के फॉर्म जो है ऑनलाइन अप्लाई होता है। ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं आप जेएसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर W W dot J S S C dot N I C dot in पर जाकर आप लॉगिन कर सकते हैं। अब इसका एग्जामिनेशन फ़ी क्या रहेगा, सबसे बड़ी बात है। तो एग्जामिनेशन फ़ी है इसका सौ रुपये, यानी कि ओबीसी और जनरल कैटेगरी के जनरल जनरल कैटेगरी वालों के लिए जो है आपको सौ रुपये रखा गया है। बाकी S C S T category के लिए पचास रुपये है। वहीं आपका अगर आप किसी प्रकार की दिव्यांगता से बिलोंग करते हैं, कैटेगरी में आते हैं हैंडीकैप्ड में, तो और, और फोर्टी परसेंट आपके हैंडीकैप्ड है निकल सकता है, तो आपको किसी प्रकार की कोई फीस, फीस नहीं देनी होगी। अब हम लोग देख लेंगे कि कौन कौन से सब्जेक्ट की वैकेंसी आई है और किसमें कितनी सीटें हैं। तो इसको हम लोग पूरी डिटेल देखते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं स्नातक उत्तर प्रशिक्षित शिक्षक जीव विज्ञान, यानी कि बायोलॉजी के लिए जो है आपका कितनी सीटें हैं। तो बायोलॉजी के लिए आपके पास है 218 सीट। वहीं आपका उसके बाद क्या है, तो आपका है स्नातक उत्तर प्रशिक्षित शिक्षक रसायन विज्ञान, यानी कि केमिस्ट्री के लिए जो है आपका दो सौ सत्ताईस सीटें हैं। यहाँ मैं साइड में लिख भी दे रही हूँ, दो सौ सत्ताईस सीटें हैं। जीव विज्ञान में आपका है 218 सीट।
स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक भूगोल के लिए यानी कि ज्योग्राफी के लिए कितनी सीटें हैं तो आपका 164 सीटें जो है ज्योग्राफी के लिए है। नेक्स्ट है आपका स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक हिंदी, हिंदी सब्जेक्ट के लिए जो है आपका 163 पोस्ट है। वहीं आपका देख लेते हैं आगे स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक अर्थशास्त्र इकोनॉमिक्स के लिए है आपका 167 सीट है। उसके बाद जो है आपका स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक इतिहास के लिए यानी कि हिस्ट्री के लिए आपका कितना है तो हिस्ट्री में आपका है 182। संस्कृत के लिए है आपका, संस्कृत के लिए कितने हैं तो आपका 169 है। अब है आपका फिजिक्स के लिए, तो फिजिक्स के लिए कितनी सीटें हैं, सीटें हैं फिजिक्स में आपका 251 सीटें हैं। वही आपका जो है मैथ्स है, मैथ्स में आपका 185 सीट है। नेक्स्ट है आपका वाणिज्य यानी कॉमर्स वालों के लिए, तो कॉमर्स में आपका सीट है टोटल दो सौ, टू हंड्रेड सीट है। और उसके बाद है लास्ट में अंग्रेजी यानी इंग्लिश में आपका जो है कितना है तो 211 सीटें हैं। इस तरह से सभी पोस्टों को मिला करके आपका कुल टोटल पोस्ट जो है आपका टोटल पोस्ट जो है बत्तीस सौ दस पोस्टों पर जो है वैकेंसी निकल करके पीजीटी की आई है। ये तो हम लोगों ने देखा कि टोटल पोस्ट के कौन कौन से सब्जेक्ट पे कितने निकाले गए, कितने सीटें हैं। अब है कि टीजीटी, जो टीजीटी के टीचर प्रेजेंट में हैं उनके लिए कितने सीटें आरक्षित रखे गए हैं, तो उनके लिए है सबसे पहले जीव विज्ञान के लिए, जीव विज्ञान के लिए है 73, रसायन विज्ञान यानी केमिस्ट्री के लिए है 75, वही आपका भूगोल के लिए जो है आपका 54, हिंदी में भी है आपका 54, अर्थशास्त्र में है आपका 55 और आपका हिस्ट्री में जो है 61, संस्कृत में है 58, भौतिक शास्त्र फिजिक्स में है आपका 85, मैथ्स में है 63, वही आपका कॉमर्स में है 67 और इंग्लिश में है आपका 73। तो ये सीटें जो है जो अभी वर्तमान में टीजीटी के पोस्ट पर कार्यरत है उन लोगों के लिए है, उनके लिए ये सीटें जो है सीमित रखा गया, आरक्षित रखा गया है। अब नेक्स्ट पॉइंट में हम लोग देख लेते हैं वेतनमान यानी सैलरी क्या रखा गया है इसका और शैक्षणिक योग्यता क्या है। तो सभी के, सभी पोस्ट के लिए जो है आपके पास पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री होनी चाहिए, पीजी की डिग्री होनी चाहिए, साथ ही आपका बीएड की डिग्री होनी चाहिए।
तभी आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं, भर सकते हैं, अगर आपके पास पीजी की डिग्री है और साथ ही बीएड की डिग्री है तो। इसमें सैलरी कितना रखा गया है, पेमेंट देख लेते हैं इसमें क्या है सैलरी। तो पे मैट्रिक्स लेवल जो है आपका एट रखा गया है। सैंतालीस हज़ार छः सौ रुपये जो पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी, सैंतालीस हज़ार छः सौ लेके एक लाख इक्यावन हज़ार एक सौ रुपये तक। अब नेक्स्ट पॉइंट में देख लेते हैं आयु सीमा क्या रखा गया है, एज लिमिट क्या रखा गया है, क्या एज कटअप रखा गया है। तो न्यूनतम उम्र सीमा की गणना जो है आपका की जाएगी एक एक दो हज़ार तेईस से और अधिकतम उम्र सीमा की गणना की जाएगी एक आठ दो हज़ार उन्नीस से। न्यूनतम उम्र सीमा आपकी होनी चाहिए इक्कीस वर्ष और अधिकतम उम्र सीमा जो है अलग अलग कैटेगरी के लिए अलग अलग रखा गया है। तो अनारक्षित एवं आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए यानी जनरल कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस के लिए जो है आपका चालीस वर्ष है। B C one B C two के लिए है फोर्टी टू ईयर्स। वहीं आपका महिला अगर किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, ई डब्ल्यू एस से, जनरल से, ओ बी सी से, तो उसके लिए रखा गया एज कटअप जो है फोर्टी थ्री ईयर्स। और अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति के लिए है पुरुष और महिला दोनों के लिए पैंतालीस वर्ष, अनुसूचित जनजाति पुरुष महिला दोनों के लिए पैंतालीस वर्ष एज लिमिट रखा गया है। और अगर आप किसी प्रकार की दिव्यांगता से बिलोंग करते हैं तो आपको पाँच वर्ष की उम्र सीमा में छूट दी जाएगी। अब नेक्स्ट पॉइंट में देख लेते हैं जो कि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि ऑनलाइन फॉर्म कब से भरना स्टार्ट होगा, रजिस्ट्रेशन कब से आपका स्टार्ट हो जाएगा। तो रजिस्ट्रेशन करने तथा सूचना दर्ज करने जो दिया गया है आपका रजिस्ट्रेशन करने का डेट दिया गया है, स्टार्टिंग डेट पाँच अप्रैल से आपका फॉर्म भरना स्टार्ट हो जाएगा। पाँच अप्रैल से लेकर चार मई तक आप फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। पूरे एक महीने का टाइम आपको दिया जा रहा है, आराम से सोच समझ करके फिलअप कीजिएगा। परीक्षा शुल्क भुगतान करने की अंतिम तिथि जो दिया गया वह छः मई तक दिया गया है। वही आपको फोटो सिग्नेचर हस्ताक्षर जो है अपलोड करने का और प्रिंट आउट निकालने की डेट दी गई है पाँच मई तक। और फॉर्म फिलअप करने में किसी प्रकार की कोई त्रुटियाँ हो जाती है, गलतियाँ हो जाती है, तो आप दस मई से बारह मई के बीच में उस त्रुटि को संशोधन कर सकते हैं, सुधार सकते हैं। अब है परीक्षा शुल्क भुगतान करने का जो है ऑनलाइन पेमेंट क्या कर सकते हैं आप, ऑनलाइन पेमेंट किया जाएगा इसमें। और इसका एग्ज़ाम जो है सीबीटी मोड पे ली जाएगी, यानी कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट आपका लिया जाएगा। परीक्षा का स्वरूप क्या रहेगा, तो परीक्षा का स्वरूप रहेगा एक ही चरण में मुख्य परीक्षा के रूप में लिया जाएगा, जिसमें आपका परीक्षा में सभी प्रश्न जो है वस्तुनिष्ठ रहेंगे। इसमें दो पेपर की एग्जाम होगी आपकी। पेपर वन जिसमें कि आपका सामान्य ज्ञान एवं हिंदी से सौ अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। वही आपका पेपर टू जो होगा उसमें से आपको तीन सौ अंक के प्रश्न पूछे जाएंगे। तो ये है जेएसएससी की ओर से नया वैकेंसी का नोटिफिकेशन जारी किया गया आज। ये वैकेंसी पहले भी निकाला गया था, लेकिन नियोजन नीति की वजह से रद्द कर दिया गया। और जिन्होंने भी पहले इस फॉर्म को भर रखा, फिलअप कर रखा है, उन्हें दोबारा भरने की ज़रूरत नहीं है।
उन्हें बस रजिस्ट्रेशन नंबर अपना डालना होगा। Registration number, date of birth अगर आप डालेंगे तो फॉर्म तो फिलअप करना ही है, लेकिन आपको आ, सिर्फ एग्जामिनेशन फ़ी दोबारा नहीं देने होंगे। तो आज का बड़ी अपडेट था जो कि पीजीटी की वैकेंसी आ चुकी है। जो भी पीजीटी की तैयारी में लगे हुए वो ज़ोर शोर से लग जाए, क्योंकि वैकेंसी आ चुकी है। नेक्स्ट मंथ से फॉर्म भी भरना स्टार्ट हो जाएगा, तो आप अपनी तैयारी में लग जाए। तो आई होप आज का नोटिफिकेशन आपको हेल्पफुल लगा होगा, वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो हेल्पफुल लगा तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए। और अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए तो सबसे पहले सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करके रख लीजिए, ताकि पल पल की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचते रहे। जो भी नोटिस आती है झारखंड में, जो भी वैकेंसी आती है, वैकेंसी से रिलेटेड जो भी नोटिस जारी होता है, सारे अपडेट आपको मिलते रहेंगे, वो सबसे पहले मिलेंगे। तो उसके लिए आपको कुछ नहीं करना है, बस चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑन करके रखना है। और मैं बार बार कहती हूँ कि ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। आपके सर्कल में जो भी हैं, अगर उनके पास बीएड की डिग्री है, पोस्ट ग्रेजुएट की डिग्री है, तो उन तक वीडियो को ज़रूर से ज़रूर पहुँचाएँ। तो आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं, फिर मिलेंगे एक नई नोटिफिकेशन के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए thank you, bye bye, take care. जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।